हेलो स्टुदेंट्स वेलकम हेर अगेन उन माई चैनल जानकरी हित मैसलफ हित अभिलाशी शर्मा अजसी गल करांगे कोमर्स ना रेलेटेड बड़ा इंपोर्टेंट सब्जेक्ट है क्योंकि बहुत स्कॉरिंग पेपर है बहुत इंप्रूफ करता है इदे विच अपने अपनों की में त्यार करना है इदे वारे गल करांगे प्रेक्टिकल दे विच एग्जाम पैटरन की होना है इदे वारे मैं तोडिनल थोड़ा ब्रीफ दे विच गल करांगा ते बेसिकली अस तो प्रेक्टिकल त्यार करके दिखा मगे अस दी वीडियो दे विच लेट्स मूँएट विद में तो डिसकर्स टूड़े इस कॉंटेंट इक अलर्ड स्टुडेंट्स में हमेशा कहना होना है के वीडियो नू शुरू तो लिके अंट तक देखो फुल स्क्रीन करके देखो अपने डिवाइस दी ते इयरफोन यूज करो अल्ली देन यू कन गेट कम्प्लीट इंफरमेशन इन क्लियर और अप्टो पर्फेक्शन ओके स्टुडेंट्स फॉंडामेंटल्स ओफ य बिजनस असी डिफरेंट कॉंस्ट स्टूडी करते हैं आ ताइम है उसना इलेटिट बिजनस एक्टिटिज क्यों में करते हैं उदिना इन क्यों मैं और अल्रेटिन ए सब्जेक्ट्स देबारे ज्यादा गल नहीं करांगी तो और अल्रेटि में बिजनस इस्टडीज दा जो परजेक्ट वरक सी अजना अर्लेटिवीड WILD बनाई हो स्टूरेंट्स ने इस तो इलावा जेकर स्टूरेंट्स थर्ड पेपर as a compulsory subject एकनॉमिक्स आप्ट करलने दोना देवीच हो ताँ फोर सब्जेक्ट एजी अडिशनल सब्जेक्ट हो पर मैं स्टूरेंट्स नों गुजारीश करूंगा उनली स्कोरिंग पर बस तो एफ इवी मच बेटर टू भी स्लेक्ट एस थर्ड पेपर तीसरा जो सब्जेक्ट है उन्हों फीवी नों स्लेक्ट कर लो तो एकनॉमिक्स फॉर्थ कर लो तो देगे डिगरी लावल देगे काम तो स्टूरेंट गल करने एफ एफ इवी देवारे आज आज दे में वीडियो देवी कि मैं दसे ऐसे कीटा फोर्ट पेपर है तो दो देविश तिन आप्शन ने पंजाब स्कूल एउक्टेशन पूर्ण ने नमी आप्शन दितिया ने सीबियर सी पहला इंसी कंप्यूटर अप्लिकेशन मैथेमेडिक्स फ़ंडमेंटेल्स आफ एबिजनस और इकनोमिक्स दोना चोख ए एक एंसीजी चारान देविचोफ एक सब्जेक्ट अस्टुटरेंट ले सकते हैं जेकर इकनोमिक्स थर्ड पेपर और आप्ट कीता है अडिशनल सब्जेक्ट अइफ भी ले दा होना अव गल कर दे आज दे पेपर दे वर ज्यादा गल ना करके डिरेक्टली आज दे टॉपिक देवाल वादने हैं फंडमेंटल्स ओफ यी बिजनस सारे नुपता है तेन कंडे दा पेपर होनवाद है थ्रेटिकल 80 माक्स दा इस तो इलाबा प्रेक्टिकल होनने 15 माक्स दा आई यह दा मतलों इंटर्नल असेस्मेंट है पाच दाम बार दी टोटल 100 माक्स दा फंडमेंटल ओफ यी बिजनस दा पेपर है है यी बिजनस दे विच दिफ्रेंट युनिट्स ने उना दे विच गॉंसेप्ट एंड स्कोप ओफ इंफोमेशन टेक्नोल सी हाड्वेर क इबैंकिंग, इट्रेडिंग, इमार्केटिंग, इस सारे कॉंसेप्ट ने फंडमेंटल ओफ यी बिजनस दा सब्जेक्ट जो स्लिवस है ओदे ना रेलेटेड ये तान दास रहे हैं दा कि उसी कॉंसेप्ट नों होर चंगी तर आसम समझ सकी है कि एफ भी दे डिफरेंट क कॉंसेप्ट्स नों असी अपने प्रेक्टिकल चकी में शामिल कर रहे हैं स्ट्रक्च्रों प्रेक्टिकल क्वेशन बेपर प्रेक्टिकल दा जो क्वेशन बेपर आएगा स्टुडेंट्स नों वन एंड हाफ आरदा होएगा डीड़ कंटे दा पंदरा मार्क्स दे मैक्सि है इस तो इलावा जो question पर आएगा total five question होंगे two part one दे विच्वांगे ते three questions from part second दे विच्वांगे one two part दे विच्वांगे में दासने दोनों students ने तिन questions attempt करने ने ते हर question तिन marks दे पर इगल clear है कि दोनों पार्ट से विच्वांगे ते पार्ट दे विच्वांगे ते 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 विच्वांग सब्सक्राइब में इंटर्नल असेस्मेंटे पैंज नंबर निवसंटे इंस्टिस्या तॉटल थी ओटोल वाई वे हे 15 दा प्रेक्टिकल 80 दा रेटन टोटल हांडर्ड एक गाल क्लियर सुनो ए इंस्ट्रक्शन पी एस इवी दे अकॉर्डिंग लिने ताइम टू टाइम जे कर कोई चेंज हों देने सानो दे बारे हमेशा अलर्ट रहना चाहिन आपने टीचर जनाल कंसल्ट जरूर क गल करने दे सलेवस दी पार्ट बान ते पार्ट टू दी गल कर रहा है सी पार्ट वन जिस दे वीचो दो क्वेश्चन आंगे प्रेक्टिकल देविच इंटरनेट एंड इट्स एप्लिकेशन ए बेसी कॉंसेप्ट है यह दे बेस दे होते टोटल तिन हिससे ने लोग इंट इंटरनेट, नावीगेशन पूर सीकिंग इंफरमेशन, डाउनलोड़िंग इंफरमेशन फ्रॉम इंटरनेट ए तिन्नों बेसी कॉंसेंट से उत्ते बेसर बेस्टू क्वेश्चन आनगे पार्ट वन दे विच दे आसी प्रैक्टिकल वी त्यार करनें और जासी पर होना है रिटन ओदे वारे में तो अन्हों दस वी जोके हैं तिनना दे उत्ते आसी एक एक प्रेक्टिकल मिनिममम त्यार करांगे पार्ट वन दे विच इसनों इलावा लिस्ट ओप्रेक्टिकल्स पार्ट सेकिंड एदे विच बेसिक तिन टॉपिक ने सेंडिंग अंडर कि एक लिटर को चेंड coconut में औरतल में मुश्किल कम नहीं कॉठी इसली कर लगे यह साडे टोट कर दे प्रेक्टिकल्स प्रेक्टिकल्स यह तुसकी देखो सेंडिंग एंडर्सीविंग इमेल देवी छे सब पार्ट्स ने 6 होगे 2 हे ते 3 इस तो पहला 6, 2, 8, 3, 11 टॉपिक बंदे ने जिना दे उत्यासी प्रेक्टिकल हर हल चबराने ने क्लियर आही 3 टॉपिक होगे ते 6 फर्स्टे सब पार 2 हे ते 3, 6, 9, 2, 11 टॉपिक ने जिना दे तो आसी प्रेक्टिकल त्यार करने ने उन प्रेक्टिकल जो त्यार करने होदी सीक्वेंस होन दे सब तो पहला प्रेक्टिकल नोट बुक दा बड़ा इंपोर्टन हिस्सा होन दा है फ्रंट पेज जिन्नों केंदे ने फॉर्स्ट इंप्रेशन इस बैस्ट इंप्रेशन इट शुद वी ब्यूटिफुली डेकॉरेटर अकॉर्टिकल दू नीड आफ यूर सब्जेक्ट होन भाई यी बिजनस दा पेपर है उते तुसी कंप्यूटर पार्ट्स कंप्यूटर दी परसेसिंग अर्लेटट पिक्चर्स होन गया सोना जा एक वद्या जासी फ्रंट पेज त्यार करना है इदली त्यान रखो अपनी फाइल भी लगा सकते हैं मार्किट चैवी लेवल फाइल ने जी में तोड़े धीचर रिक्मेंट का देने ओदे एकॉडिं और इस टोपिक जाएज मेंशन फिफोर कर तोड़े मैं गयारा टोपिक दसे से स्यंते एक प्रक्टिकल जुरूर बनाओ अल्थो तेर इस नो हाद बास्ते घुल फॉर मेक्सिम नूबर प्रक्तिकल्स मैक्सिम जिन्मर जिन नहीं सराग्र जिए वहीं कॉई क्लियर नहीं ग तरहार करने कंसर्प्ट मैन 스타 सम्झा रहे हैं कि सवरी एक छूबबसुरत प्रैक्टिकल नोट इन्हेंट या ओपजे इनको तूसी यूज कर सकते हो बड़े इस ट्रंकर तयार करने प्रैक्टिकल लोटबोक ने जिस चासी जड़े उसी मिनिममम 30 टॉपिक जा इस तो ज़्यादा आसी बना सकी है minimum वासी 11 कोशिश करनी है कि बांजन क्योंकि 11 टॉपिक ने जिना अग लेटेड प्रेक्टिकल होन that is much better fundamentals of e-business how to write any practical or workbook तोड़ी ज़्यदी practical दी workbook है वोगते जदो practical लिखना था की में लिखना किसे topic थे introduction of any concept जड़े भी concept थे तुसी practical लिखना है पहला उदी introduction दो हुंदा की है जदो आसी FE भी दे practical कर रहे है थोड़ा different त्यान रखो जिमें science दे वीच असी exercise उदी practical actual कर दे सी किसे chemicals नो मिलाया फिर की बन गया उस तंगनल लिखया जाना similarly we are going to deal here too write the practical aspects or activities of concerned topic in step wise form जो जो steps तुसी उस practical नो करने लिख करोगे जा तो नो अपने cell phone दे होते जनो smart phone कह रहे है computer दे होते उस practical नो attempt करके दिखान दे विच जो जो step करने पहन दे ने जो question आएगा जिस practical नो सी त्यार करने ओ सारे सारे steps तुसी step wise लिखने ने step should write in such a way so that the needed activity can be completed in practical form on PC असी इस्त्रागन step लिखने ने तांकि वो activity नो जेकर कोई साथे steps नो बढ़के computer दे होते करना चाहे ता वो activity पूरी हो जे that should be keep in mind हमेश्रते आंज रुखो यह गल step लिखने असी उस्त्रागन ने जो आसी actual practically जे अपने PC दे होते personal computer ते जाए cell phone दे होते असी यह practical करके देखने हैं जो जो step आसी होते क्लिक कर दे होए अग्यवाद ने है same steps असी लिखने भी ने try to display pictures of maximum steps as they are visible on the screen of your PC while doing practical कोशिश करो असी उन्यक pictures भी paste कर दी को एक लाइन दार पेज है जिते लाइन लगियां वियान एक प्लेन पेज है जो activity यसी लाइन दार पेज दे लिख रहे आओ इन्वाल स्वंधत picture जेकर display हों दी है practical कर दे होए ताँ वो picture होते नालदी यसी display भी करनी है लिख प्लेन पेज दे होते सो दैट प्रीक्टिकल नोट बुक्स लुक्स प्रेक्टिकल ट्रेक्टिकेवल अंड सेकल इट लुक्स वीटिफुल सौनी वी लगे दें लगे यसी practically वांकी ओक कोंसेप्स कीते वह और प्रैक्टिकल आओ एक प्रैक्टिकल कर देंसी दार जी आपके लोगी दूसरे स्टुरेंट्स सोधें करो सोधेट इस चैनी गूड़ पूर था माल सो पर उस्ते यसी लिखना किया है कि आल्मोस सेम होंदा है सेशन 2020-21 एफ़ेबी और e-business और fundamentals of e-business अपने subject दा नाम लिख देना है प्लस टू कमर्स प्रेक्टिकल वर्क बुक नेम बोर्ड रोल लंबर स्कूल नेम जिन्हों मैं name of school लिख्या है इस तो इलावा इसते जे कोई होर mentionable चीज है तो उसे वह भी लिख सकते हो पर basic एक content होना चाहिंदा है समझ लगया इथे district हो सकते है तो उसी अपने जिस district दे वीच दोड़ा school है उन्हों सी mention कर सकते है इस तो इलावा next page है index दा very first page होंदा है हर practical notebook दे वीच जी में serial number, date, title, page number, teacher, sign जिनने practical आसी लिखांगे 1, 2, 3, serial number करके जिस date नो आसी लिखते जा रहे है वो date लिखनी है तो उसी सारे जानने हो तो title जड़ा practical है माल लो आसी navigation information साड़े title दी माल लो जड़ा practical हो तो title है यह थे लिखतांगे जिस page number दे आएगा हो page number लिखा जागा थे teacher साइन हो से ने यह थे कोई भी खुबसूरत सी index बना सकते हैं जे करसी अपने को लो बना रहे हैं उस तो बड़ा important ने सुनदा एक certificate यह तोड़े teacher बुलों दिता जागा जो तोड़े guide ने इस इस तो certified that नाम आजेगा student of class 12th commerce has successfully completed a research on project under the project जेड़ा भी उने किता है fundamentals of e-business आजेड़ा project है under the guidance of subject teacher दा नाम आजेगा during year इस साल दे दोरान teacher दे sign counter sign दे रूप चोजनगे कि yes teacher ने ही करवाया है next principle लों counter कर देंगे कि yes teacher दे guidance दे विचे सारा कुछ हो रहे है इस इस तो certified that Mr. or Miss son or daughter of shitty यह थे father दा नाम आजेगा पहला student सा नाम आजेगा student of class दा नाम आजेगा under board role number आजेगा यह थे school और college दा नाम आजेगा has completed his or her practical work himself with all his or her dedication successfully in very effective way under my guidance teacher आपने वलों इस तरह दा certificate लिख के देंगे एक printed form च भी हो सकता है ते तुसी manually हाथ नाली भी लिख सकता है hand written certificate भी हो सकता है teacher दे sign the designation आजेगा जो भी teacher तो नों गाइड कर देंगे मलो साड़ा अजदा practical है जिसनों मैं तोड़ी practice दे लई दे रहे हैं let our practical is about navigation for seeking information मलो साड़ा अज़ प्रेक्टिकल है जानकारी दी मंग करन ली navigation मलो असी जानकारी करनी है कोई computer तो navigation की मैं करी रहे है इस process नों दिखाने है असी practical दे वीच इदे नालदा जेकर question आंदा है पर फरजा अपनी book दे वीच क्योंकि यह topic है साड़े part 1 दे वीच सेकंड topic है navigation for seeking information मैं होना सारे 11 topics से वीच एक topic तो अड़ी सो भीदा लगी बना रहे है ताकि गाइट दे तो और ते तुसी इस practical नों बेस मन के अगे बार जिमें navigation दे वारे जिमें navigation दे वारे पहला सारा ने लिखना भी हुंदा की है उस्तों बाद एड़ी picture रहे थे शो किती भी है इन्हों सी दूसरे पेस दे डिस्प्ले कर देना है तो यह navigation दा प्रसेस सा नों पता लगया कि यह सारे search engine ने उपर लिखते है search engine ने जड़े use हो रहे ने साड़े द information नों search करना अपने device दे होते search engine दी वर्त हों दी है search engine यह सारे ने जिना दी मैं थे list बना रखी है search engine इंडिया ज्यादा दर इंडिया ची यूज होने वाले टॉप 10 search engine ने यही ने ओधी pictures है इन्हों भी तुसी display कर सकते हूं Google दी है इसे तरह ही Google Chrome याहू दी है बिंग दी है पर सारे जड़े इना दे लोगों बने वेने थे इस सारे नूँँ असी दिखा सकते हैं तहां प्रेक्टिकल जड़ी नोर्ट बुक है इफ्यक्टिव लगेगे सर्च इंजन दे वारे असी थोड़ा होड़ दस सकने ज़े चानने है जरूरी नहीं है कोई साड़े पर्जेक्ट दी चानी थोड़ी जान कर ले वी देसा देश देविच साड़े विच दिसंबर 2020 देविच जो लेटेस्ट इंफरमेशन है सब तो जादा जड़ा सर्च इं सर्च इंजन यूज है याहू 0.34 दिस मेंज बाकी था सारे मार्जनल रहें पॉइंट से विची रहें पॉइंट टू दे करें सब तो ज़्यादा गूगल एजे सर्च इंजन यूज होंदा है साड़े दिश्ट दे विच गाइड़ प्रेक्टिस फॉर नेविगेशन प्र यूज हो सकता है कोई वी कुष्ट इनिमल इस दा फास्टेस अन आर्थ है कोई जरूरी नहीं है कोई वी कुष्ट तूसी पूठ कर सकते हो यूज साइट STTP double dot double slash one kind dot org slash on our search engine Google Chrome मालो इसा नूँ question आ गया paper दे which वी इस तरह दा question होंदा है जिए हुजा मैं practical दिखा रहे हैं तुसी इस site नूँ use करना है उन्हें साफ दस रख है जेकर site नहीं दस आइट तुसी आप दस सक देओ असी लबना की या information की search करना है which animal is the fastest उना है तो जमीन दे उते साफ तो fastest animal कौन है सब तो fast search engine करना यूज करना है Google Chrome पहला step की होएगा question लिखूं तो बाद पहला step start Google Chrome Google Chrome टाइप करांगे and click करांगे start Google Chrome start हो जेगा जे already हो दा Google Chrome दा हो थे sign हैगा असी सिद्धा उन्हों click करांगे यसी यह थे लिख भी सकते है click the icon of Google Chrome on your desktop on your PC Google Chrome दे आइप करांगे ताथ उसी देखोंगे Google Chrome दा इस ट्राइप दा आइकोन साथे सामने आजेगा इदी picture आशी दूसरे पेस्टे जो प्लेन पेस्टे उस्ते पेस्ट करदांगे ते step 1 है जो लाइन दार पेस्टे लिख दांगे खुला बड़ा सुना जा खुबसूरती ना लिखना है students क्योंकि बड़ा छोटा कुश्चिन है लेंथी नहीं हुनदा सेकंड स्टेप राइट एस्टी टीप डवल डवल स्लेश वन काइंड डॉट ओर जी एंड क्लिक ओन एंटर असी जो अड्रेस बार हुन दिये थे सारा नूँ पता है students प्लस टू लेवल तक सब जानते ने उत्यासी एवाली वेबसाइट जो अड्रेस है और लिख दांगे ते क्लिक करांगे एंटर वाले बटन नूँ अपने तीसी दे होते कीबोर्ड तो ते साड़े जामने इस वेबसाइट दा home page खुल जेगा that is the home page of one kind .org ये तोड़े सामने है ये तोड़ी मैं जानकरी लिए थी पेस्ट करते तुसी वी एमे करने है home page दे जड़ी साइट है सानू इस तरह दी दिखे की जो दा front page इस साइट नूँ खुल लों ते देखेगा एस step तुसी लाइनदार लाइना ते लिख दो ते plane साइट दे जसी इस तरह दी पिक्चर जड़ी पेस्ट करते नहीं है क्लियर अगले स्टैफल वाद दे हैं उन्तिया अनल देखी जाओ यह उपर home page दे बड़े सोरे होर भी hyperlink देखे रहने में लिंक तो इलावा इस में लिंक सी साड़े कोल यह थे सब पार्ट साके होर देखे रहने जो जो इस website दे home page दे उते साड़े कोल है स्टैप थर्ड क्लिक दा hyperlink animal top 10 यह थे बहुत सारे साड़े को hyperlinks ने सब पार्ट स ने थे animal a to z animal biology animal kind एक है animal top 10 and view it जूँ ही असी इनूँ click करांगे a pull down menu will appear एक menu साड़े सामने होर अपीर होजेगा इनूँ जूँ ही असी click करते है साड़े सामने यह वाला menu खुल जेगा इदे उपर एक topic दिख रहा है fastest हैगा बहुत कुछ है देच biggest smallest strongest बड़ी information है sun loving animals laziest animals longest living most endangered बड़ी information animals दे वारे पर सनूँ fastest चाहिए असी fastest दे जड़ा एक सनूँ दिख रहे है दे विच पार्ट इनूँ click करांगे किस तरह एदे लिए थर्ड स्टेप बनाने है जो तो मैंनियू आजेगा सनूँ फास्टेस वर्ड लिखेगा क्योंकि साड़ा प्रजेक्ट किया fastest animal रबने है फोर्ड स्टेप लिखांगे जोड़े दो स्टेपने इक पेज थे विया सकते ने फिक्ट्रस डिस्पले करें तो दो स्टेप ईजली आ जाने एक फेज दे स्टेप फॉर्ड क्लिक धा हाइपर लिंक्श इस जो हाइपर लिंक फास्टेस खुल रहे है असी असी उ दिखने सब तो पहला टैंथ स्टेंडर दा जो है फिर नाइन फिर एट सब तो फास्टेस है नंबर वन एंट सानु दिख रहा है साइट दे जिवे मैं सर्च करके देखा उसी देख सकते सानु ये दस फास्टेस एनिमल दे वारे इंफोर्मेशन मिलेगी टॉप तैन फास्टेस एनिमल ते सब तो फास्टेस की आउता लब नहीं आसी आजे उनू भी आसी मैंशन करांगे आओ देखिये 5th step now we can see very amazing facts about such animals as according to this side the fastest animal is the peregrine falcon ये फास्टेस एनिमल है जी falcon सारे नूँ बता है बाज नूँ कहन दे नियाम पजावी बाशादे वीचे फास्टेस जो फास्टेस इनिमल अनु दा प्लैनेट और एनिमल है यह बादा है लेकिन दुनिया दे भी जो फास्टेस एनिमल दिर बटी गल्कृल्च जो सब-सीरा फास्टेस है वह पेर फालकन है यह देवारे जो तो सी इंफोर्मेशन पढ़ते हों देखो यह पेज खुलेगा उते नंबर वान दे होते आएगा पैरागरेन फालकन पैरागरेन फालकन इनस्टूप दे कें रीच अप्टू स्पीड ओफ 321 कपीएच जो देश टूप डाइव कर दे अपनी शिका की है देखो यह प्रैक्टिकल साड़ा पूरा हो गया उन्हें कैसी फासिस एनिमल दसो प्लैनेट दे उते की है ते इस साइट इस साइट दे एकॉडिंग लिए जो इस साइट सानू दिख रहे हैं उन्हें साइट दा लिंक दिता सी असी और इंफ्रमेशन लब के दास दी इस आर प्रैक्टिकल एसी नैविगीशन की में करने एक कॉंसेप्ट पूरा करता इस तरह हो ग्यारा कॉंसेप्ट ने मेल अकाउंट की में ओपन करने मेल की में सेंड करनी है तरह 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 दी इंफ्रमेशन और टॉपिक्स ने असी होना दे उते अल्मस्ट ग्यारा मिनिम topics दे उत्ते practical बनाने ने उस तो ज़्यादा भी बना सकते हैं समझ लगी मेरी कल similarly we can get more information about the peregrine falcon and nine other from this link के मैं तो नो 10 ही जो के हैं कि 10 fastest 10 से ने उना ने peregrine जो falcon है उते वारियसी होर information भी ले सकते हैं इसे site से उते दिख रही है इस तो इलावा nine four ने जड़े फासिस दी लिस्टे विच ने टॉप 10 दस से ने इस लेंक तो आसी प्रापत कर सकते हैं इस तरह करके ऐसी practical नो बंद करदांगे pictures दूशी हर step दे according जए picture लगा दोंगे मच बैटर है नहीं कोड़ोंगा दो तिन picture ज़रूर लगाओ ता प्रेक्टिकल जड़ा अच्छा लगेगा खुब सुरत लगेगा ते सानू हर स्टैप नू clarify करेगा कि आसी यह step क्यों ले है clear हो गया स्ट्टिकल आलमोस तीन चार पेजां चाहाँ जन्द है जैसी ग्यारा प्रेक्टिकल बना रहे ने दस जा बारां बनाने ने ता आलमोस तीन या चार पेजी जदे विच साड़े पर प्रेक्टिकल सानू चाहीं देने प्रेक्टिकल नॉट्बुक को बहुत खुप सूर्त देनाल थाटे सामने आजएगी ते ओधा ओवराल इंप्रेशन बड़ा वदिया पहना है ते त्यान रखो इस तरह यह टॉपिक्स दे होते जेला मैं एथे भी बड़ा इंप्रमेशन लिखी है दूरिंग प्रेक्टिक उट्रेब क्याँमोटारीं यह ट्रेक्टिकल इस पहल आ रखो इक्जाम दे विच यह टरो पैपर जो उट पैपर इप्राश्चिंज आने हैं तान तो अनू practical करन लोई भी examiner कह सक देने, जिस तरह जिस तरह तुसी practical करके दिखा रहे हो, मालो उने कहा के falcon जड़ा है उदे वारे information नवीगेट करके दिखाओ, जिस तरह जिस तरह तुसी step ले, ओह जिस steps होते मिलन वाली answer sheet दे लिख देने ने, that is very easy, इस तरह देना से जो practical देवार है, so I think the whole concept is quite clear, जिकर किसे दीकल क्यारी है, तुसी मेरे नाल, मीचे comment box आके मिनों दस लग दियो, इस तों इलावा, time to time department दी जो नमी instruction दे, वो सारे students हमेशा ते आन रखो, जिकर कोई आपडेट हों दी है, इस चैनल ते होर बहुत सारे यां वीडियो नहीं कोमर् देवार्श, इस चैनल देखो और वीडियों देर गरो, तिल देन, थैक्य। वर्यच।